नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। एक बहुत ही बेहतरीन और महत्वपूर्ण सेशन के साथ आपके सामने उपस्थित है। असल में खबर निकल कर आई है कि खालिस्तानी समर्थक एक आतंकी है जिसका नाम है गुरपतवंत सिंह पन्नू। उसको भारत के द्वारा निपटाने की पूरी तैयारी कर ली गई थी और अमेरिका ने उसको बचाया है। आखिर अमेरिका ने उसको क्यों बचाया और साथ में भारत ने क्या तैयारी की थी? असल में आपने खबर लगातार आप सुनते आए हैं, चाहे हरदीप सिंह निज्जर हो या फिर पाकिस्तान के अंदर कुछ लोग हों, जो भी भारत विरोधी गतिविधियाँ भारत के बाहर आजकल कर रहे हैं उनको निपटाना भारत ने शुरू कर दिया है। अब इसकी पुष्टि आधिकारिक रूप से कहीं नहीं होती है, लेकिन अज्ञात लोगों के द्वारा इन सभी भारत विरोधी लोगों की मौत, अज्ञात लोगों के द्वारा इनको मौत के घाट उतारा जा रहा है। और इसीलिए ये बड़ा सवाल बनता है कि भारत की सेवा में जो अज्ञात लोग लगे हुए हैं वो असल में अब इतने ज़्यादा फोकस के साथ काम कर रहे हैं कि अमेरिका के अंदर भी इस व्यक्ति को डर लगा और अमेरिका ने इस व्यक्ति को बचाया है। क्यों बचाया जानेंगे। ये व्यक्ति है गुरपतवंत सिंह पन्नू। क्या काम है इसका? तो इसका काम कुछ नहीं है, भारत के बाहर कनाडा और अमेरिका दोनों की इसके द्वारा नागरिकता ली गई है। जनमत संग्रह यानी कि रेफरेंडम इसके द्वारा कराए जाते हैं और वीडियोस जारी करने के बाद लोगों को भड़काने का काम इसके द्वारा किया जाता है। भारत विरोधी गतिविधियां कनाडा के अंदर से ये चलाता है। भारत और कनाडा के बीच में जो संबंध खराब हुए हैं उनके पीछे भी खालिस्तानी ही कहीं ना कहीं सामने है। अपने सेशंस के माध्यम से आपके साथ कई बार हमने चर्चा की है कि एक आतंकी हुआ करता था जिसका नाम था हरदीप सिंह निज्जर। जब निज्जर की हत्या हुई थी तो उसका विधवा विलाप किया गया था जो कनाडा के प्रधानमंत्री हैं जस्टिन ट्रूडो, उनके द्वारा, जिसके चलते भारत के ऊपर आरोप लगाए गए थे कि भारत ने ये सारी हत्याएं कराई हैं, जिसके चलते भारत और कनाडा के बीच में संबंध भी खराब हो गए थे। अब क्या है इनका लगाव जस्टिन ट्रूडो से, अपने सेशंस के माध्यम से हमने कई बार आपके साथ साझा किया है, आप चाहें तो उन सेशंस को देख सकते हैं। लेकिन जो आज की फिलहाल की खबर है वो आप देखते हैं, US thwarted plot to kill Sikh separatist on American soil. बहुत महत्वपूर्ण ये खबर है। एक प्लॉट जो है, एक तैयारी कर दी गई थी। किसके द्वारा की गई थी? बताया जाता है कि भारत की खुफिया एजेंसी या फिर कहें जो अज्ञात लोग हैं उनके द्वारा तैयारी की गई थी। पूरा प्लॉट तैयार कर लिया गया था टू किल सिख सेपरेटिस्ट। ये जो आतंकी है, ये जो अलगाववादी है, इसको मारने की कहां पर? अमेरिका की धरती के ऊपर। अमेरिका के अंदर भी भारतीय खुफिया एजेंसी आजकल काम कर रही हैं। ये सवाल, ये जो न्यूज़ है, ये इस बात की गवाह है। तमाम न्यूज़पेपर्स के अंदर ये खबर छपती है कि भारत के द्वारा इस व्यक्ति को मारा जाना था और अमेरिका ने इसको बचाया था। एक बार और पहले भी खबर आई थी कि आतंकी पन्नू मारा गया है, लेकिन उसके बाद खबर आई कि टेररिस्ट पन्नू इज अलाइव, कि ये जिंदा है, issues threat to Indian diplomats. इसके द्वारा जो भारत के डिप्लोमेट्स हैं, चाहे भारत के राजदूत जो बाहर काम करते हैं, चाहे कनाडा हो या अमेरिका हो, उनको इसके द्वारा धमकी दी जाती है। US calls for India Canada to cooperate. जब कनाडा और इंडिया के बीच में संबंध खराब हुए थे तब भी अमेरिका ने मध्यस्थता की थी कि भारत और कनाडा के बीच में जो संबंध हैं उनका सुधार होना चाहिए। अमेरिका ने खालिस्तानी आतंकी गुरपतवंत सिंह पन्नू की हत्या की साजिश को नाकाम किया था। फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी सरकार ने भारत के इस साजिश में शामिल होने का आरोप लगाया है। साथ ही भारत को चेतावनी जारी की है। हालांकि यह मामला कब का है, रिपोर्ट में यह स्पष्ट नहीं है। मामले से जुड़े अधिकारियों ने फाइनेंशियल टाइम्स से कहा, अमेरिकी अधिकारियों ने अमेरिकी धरती पर एक सिख अलगाववादी की हत्या की साजिश को नाकाम कर दिया था। कथित तौर पर यह साजिश भारत की ओर से रची जा रही थी और इसके जरिए पन्नू को निशाना बनाया जाना था। ये फाइनेंशियल टाइम्स की एक रिपोर्ट के माध्यम से खुलासा हुआ है। अब अमेरिका आखिर क्यों बचाएगा इस आतंकी को? क्या अमेरिका इसको आतंकी नहीं मानता? जी बिल्कुल आतंकी मानता है, क्योंकि भारत के साथ भी अमेरिका की बातें हुई हैं, ह्यूमन राइट्स के ऊपर बातें हुई हैं, लॉ एंड ऑर्डर को लेकर बातें हुई हैं। तो अमेरिका के अंदर अब अमेरिका ने बचाया क्यों, इसको हम थोड़ा सा समझने का प्रयास करते हैं और उदाहरण लेते हैं पाकिस्तान का। पाकिस्तान के अंदर एबटाबाद में अमेरिका ने आतंकी को मारकर गिराया था, एक आतंकी मार दिया गया था, नाम था जिसका Osama bin Laden. Osama bin Laden को पाकिस्तान ने अमेर-, पाकिस्तान के अंदर घुसकर अमेरिका ने मारा था। अब उसके बाद पाकिस्तान के ऊपर जो आरोप लगे वो लगे कि पाकिस्तान के द्वारा आतंकियों को शरण दी जाती है और पाकिस्तान की किरकिरी हुई कि एक संप्रभु राष्ट्र के अंदर दूसरा देश घुसकर मार देता है और तुमको पता भी नहीं लगता। और यदि अमेरिका के अंदर कोई ऐसा काम होता है कि अमेरिका के अंदर रह रहे किसी व्यक्ति की किसी अज्ञात व्यक्ति के द्वारा हत्या कर दी जाती है तो अमेरिका की इससे काफ़ी ज़्यादा किरकिरी हो सकती थी। इसीलिए अमेरिका का मानना है कि इनकी धरती पर किसी आतंकी को ना मारा जाए, बल्कि ये खुद ही उसके ऊपर कार्यवाही करेंगे। जी ट्वेंटी समिट के अंदर मोदी और बाइडन साहब के बीच में जो मुलाकात हुई थी तो ह्यूमन राइट्स को लेकर भी चर्चाएं हुई थी। भारत ने भी अपनी ओर से कहा था कि भारत विरोधी गतिविधियां करने वाले जो लोग हैं बाहर, उनको बख्शा नहीं जाना चाहिए। इस मामले में और क्या हुआ है, तो ये जो मामला है इसके अंदर आरोपी के खिलाफ न्यूयॉर्क डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में सीलबंद केस दायर किया है, यानी कि एक केस दायर कर दिया गया है लिफाफे के अंदर, सीलबंद लिफाफे के अंदर, लेकिन आरोपी कौन है और आरोप क्या है इसका लिफाफा खुलने पर ही पता चल सकेगा। सीलबंद केस को खोलने पर बहस भी हो रही है। फाइनेंशियल टाइम्स के मुताबिक अमेरिका ने भारत को डिप्लोमेटिक वार्निंग दी थी। इसके अलावा मामले में एक कथित आरोपी के खिलाफ न्यूयॉर्क डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में सीलबंद केस दायर किया गया था। अमेरिकी जस्टिस डिपार्टमेंट फिलहाल इस बात पर बहस कर रहा है कि इस सीलबंद केस को अभी खोला जाए और आरोपों को सार्वजनिक किया जाए या फिर आतंकी निज्जर की हत्या की जांच पूरी होने के बाद इसको खोला जाए, क्योंकि निज्जर की हत्या की जांच भी कथित तौर पर अमेरिका के द्वारा की जा रही है।
अमेरिका ने कुछ सहयोगियों को इस साजिश की जानकारी दी थी। ये जो फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट है, इसके मुताबिक जून में वैंकूवर में मारे गए सिख अलगाववादी हरदीप सिंह निज्जर की हत्या के बाद अमेरिका ने कुछ सहयोगियों को पन्नू की हत्या की साजिश के बारे में जानकारी दी थी। फाइनेंशियल टाइम्स के मुताबिक जून में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की वॉशिंगटन की विजिट के बाद अमेरिका ने इसका विरोध किया था। पन्नू बोला, मुझे बाइडन प्रशासन पर भरोसा है। अब जो बचाया गया है इसके लिए ये कहता है कि इसे बाइडन प्रशासन पर भरोसा है, और यदि ये कह देगा कि बाइडन प्रशासन पर इसे भरोसा नहीं है तो हो सकता है बाइडन प्रशासन खुद ही इसको निपटा दे, क्योंकि इस व्यक्ति की कोई वैल्यू नहीं है। फाइनेंशियल टाइम्स ने इस मामले में पन्नू से बात की। हालाँकि पन्नू ने यह तो नहीं बताया कि अमेरिकी प्रशासन ने उसे साजिश की जानकारी दी या नहीं, पर उसने कहा, मैं चाहूँगा कि अमेरिकी ज़मीन पर मेरी हत्या की साजिश पर अमेरिकी सरकार ही जवाब दे। अमेरिकी धरती पर एक अमेरिकी नागरिक को खतरा अमेरिका की संप्रभुता के लिए चुनौती है और मुझे विश्वास है कि बाइडन प्रशासन ऐसी किसी भी चुनौती से निपट सकता है। आपको ज्ञात होना चाहिए कि ये व्यक्ति कनाडा और अमेरिका दोनों की ही नागरिकता रखता है। जैसा कि सेशन के शुरुआत में हमने आपको बताया था कि ये जो व्यक्ति है इसके द्वारा किया क्या जाता है, तो वीडियो जारी करने के बाद इसके द्वारा धमकी दी जाती है तमाम उल जलूल टाइप की। ऐसी ही एक धमकी दी गई थी इसके द्वारा कि 19 नवंबर को एयर इंडिया की जो फ्लाइट है उसके अंदर कोई भी ट्रेवल ना करे। उस धमकी के बाद आखिर क्या हुआ, आप ये भी जरूर जानना चाहेंगे। तो US panel seeks to put terrorist Pannun members of his banned group on no fly list. इस व्यक्ति को नो फ्लाई लिस्ट के अंदर डाल दिया गया था कि ये व्यक्ति कहाँ उड़ान भरेगा, कहाँ उड़ान नहीं भरेगा, सारी की सारी लिस्ट इसकी जारी कर दी गई थी। और इसके बाद एनआईए, जो भारत की एनआईए है, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, जो कि ना सिर्फ भारत के अंदर बल्कि भारत के बाहर भी जो देश विरोधी गतिविधियां होती हैं उनके लिए जिम्मेदार होती है, या कहें कि उनके लिए ही काम करती है, इसके द्वारा इसको बुक कर लिया गया था। NIA books terrorist Pannun under UAPA for threatening passengers. अब इसके ऊपर दो तीन केस और लग गए हैं। इसके आतंकी भारत जो इसको बोलता है वो भारत का पक्ष थोड़ा सा और स्ट्रांग होता जा रहा है। इसने पैसेंजर्स को धमकी दी थी, एयर इंडिया के पैसेंजर्स को। इसके चलते अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट जो है, यूएपीए जो है, इसके तहत एनआईए के द्वारा इसको बुक कर लिया गया है। Khalistani terrorist Pannun threatens India with Hamas like terror in new video. अब इस व्यक्ति के द्वारा वीडियो ही वीडियो जारी कर दिए जाते हैं और इसके द्वारा एक नया वीडियो जारी करके बताया गया था कि जैसा हमला हमास के द्वारा इजराइल पर किया गया था वैसा ही हमला इसके द्वारा किया जाएगा भारत के ऊपर। हालांकि क्या ये संभव है? इजराइल और भारत की परिस्थितियां काफ़ी अलग-अलग हैं। इजराइल के अंदर कमी है काफ़ी ज़्यादा लोगों की, लेकिन भारत के अंदर 140 करोड़ लोग रहते हैं। यदि ये हमले की कोशिश करता है तो शायद भारत की जो आर्म्ड फोर्सेज हैं उनको भी कुछ करने की ज़रूरत ना हो, लोग ही इसको निपटा देंगे। आपकी क्या राय है इस बारे में कमेंट के माध्यम से जरूर रखिए। उम्मीद है साथियों पूरा सेशन आपको अच्छी तरह समझ में आया हो, पसंद आया हो, वीडियो को लाइक करना, अपने साथियों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर चैनल पर पहली बार पधारे हैं तो परिवार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।